एशियाड शुरू होने से ठीक दो दिन पहले ही भारतीय जिम्नास्ट टीम विवादों में घिर गई है। मंगलवार को दक्षिण कोरिया शहर इंचियोन के लिए रवाना होने से पहले टीम के कोच मनोज राणा और एक खिलाड़ी चंदन पाठक पर एक महिला जिम्नास्ट ने गंभीर आरोप लगाया है। इस महिला का आरोप है कि करीब दो हफ़्ते पहले इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में जब वो अभ्यास के लिए पहुँची तो कोच और भारतीय टीम के खिलाड़ी ने उन पर अश्लील टिप्पणी की और भद्दे इशारे किए। महिला का ये भी आरोप है कि दोनों लोगों ने उन्हें धमकी भी दी। यही नहीं, जिम्नास्ट फेडरेशन ऑफ़ इंडिया ने भी मामले को गंभीरता से नहीं लिया और उनकी शिकायत को दो हफ़्ते तक दबाए रखा। आईपी पुलिस ने भी जब महिला की अपील नहीं सुनी तो वरिष्ठ पुलिस अधिकारी के पास गई, जिसके बाद राणा और पाठक के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। चलिए देखते हैं कि पीड़ित का इस पूरे मामले पर क्या कहना है।
मुझे लगा कि मैं अगर आज चुप हुई तो मैं शायद इस फील्ड में अपने आप को दिखाने के, मुँह दिखाने के काबिल नहीं रह जाऊँगी कि इन्होंने आज तो मेरे साथ मेरे कपड़ों के लिए इतनी इतनी हद पार कर गए कि एक लड़की के सामने उसके इनर वेयर्स को डिस्कस कर रहे हैं, तो कल को तो वो शायद मेरा हाथ भी पकड़ेंगे और बोलेंगे इसको तो हमने छेड़ा था, इसने कुछ नहीं करा। सो, बिल्कुल मेरे को जब मैंने देखा फेडरेशन इस बात को बिल्कुल इग्नोर कर रही है और कुछ नहीं हो रहा है, मजबूरी में मुझे बाहर निकलना पड़ा और एफआईआर का डिसीजन लेना पड़ा।
क्या आपको कभी इससे पहले भी महसूस हुआ था कि जिन लोगों के ऊपर आप आरोप लगा रही हैं वो इससे पहले भी आपके साथ में उस तरीके की अश्लील हरकतें या टिप्पणी किया था या बदतमीजी किया था, कभी इससे पहले किया था उन्होंने?
सर डायरेक्टली मेरे साथ उन्होंने कभी बदतमीज़ी नहीं करी, पर मुझे सुनने में बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं क्योंकि जिम्नास्टिक्स इज़ अ फैमिली, इसमें मेरे हम बहुत सब मिलजुल कर रहते हैं। तो जैसे मैं जिम में घुसी तो पता लगता था कि आपको देख के सीधा गाली दे के बोलता है आ गई, जबकि इन दोनों के साथ मेरा कोई कॉन्टैक्ट नहीं है। They are just just the known faces for me, क्योंकि ये लोग नेशनल कैंप अटेंड कर रहे हैं और हमारा आईजी स्टेडियम दिल्ली के बच्चे भी वहीं प्रैक्टिस करते हैं। तो ये पर मैं अवॉइड करती हूँ कि जब मेरे सामने कुछ नहीं बोला तो मैं उसके ऊपर उन्हें कुछ बोल नहीं सकती। That is their thinking, वो क्या सोचते हैं क्या बोलते हैं। मे-, मेरी बात छोड़ो, बहुत छोटी उम्र की लड़कियों के साथ भी इतनी गंदे कमेंट्स और इतनी बदतमीजी वो करते आए हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ऐसा कुछ, ऐसी लैंग्वेज यूज़ करते हैं छोटी लड़कियों के लिए, क्योंकि जिम्नास्टिक की जो हमारी किट है आपने देखी होगी, स्विमिंग कॉस्ट्यूम जैसी होती है। अगर वो मेरे जैसी, मेरी एज 29 है और मैं पूरे ट्रैक पैंट में टी शर्ट के अंदर वहाँ खड़ी हूँ, अगर वो मेरी धज्जियाँ उखेड़ सकते हैं, मेरी इज्जत को पूरा निचोड़ सकते हैं, तो वो उन बच्चियों के देख के वो कैसी लैंग्वेज यूज़ कर सकते हैं, आप इमेजिन कर सकते होंगे।
एफआईआर दर्ज हो चुकी है, अब क्या चाहती हैं आप?
मैं जस्टिस का वेट कर रही हूँ। मैं ये देखना चाहती हूँ कि हमारी गवर्नमेंट के अंदर इस क्या एक्शन लिया जाएगा? Uh, मुझे पता चला है कि कल उनको इंडिया टीम को कंपनी करने के लिए भेज दिया गया है। ये हमारी गवर्नमेंट है जो ऐसे लोगों को इंडिया फ्लैग कैरी करना अलाउ कर रही है। आज वो एशियन गेम को खेलने जा चुके हैं और शायद एक यही रीज़न था जो फेडरेशन मुझे इतना अवॉइड करती आ रही थी और टाला मटोल के आश्वासन दिए जा रहे थे कि वो Asian Games चले जाएँ। पर आप ये सोचिए, हमारी सोच तो इतनी छोटी है कि हम एक लड़की की इज्जत नहीं कर सकते हैं, हमें यही नहीं पता, और आप उन्हें भेज रहे हैं Asian Games के लिए, तो कैसे ग्रो करेंगे हम?
क्या कार्रवाई की मांग कर रही हैं उनके खिलाफ?
मैंने ये गवर्नमेंट के ऊपर छोड़ा है। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए, ऐसे लोगों को फील्ड में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए, ऐसे लोगों को अलाउ करना चाहिए कि वो लोग इंडिया टीम को रिप्रेजेंट करें। हमारी गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। इतनी शर्मिंदगी मुझे हो रही है आज गवर्नमेंट के लिए बोलते हुए कि मैं पिछले दस दिन से क्या फेल कर, फेस कर रही हूँ। अब पुलिस ने मुझे कैसा महसूस करवा दिया। हम, हमारी पुलिस ने प्रूव कर दिया जो ये बोलते हैं कि आपके साथ सदैव आपके साथ, बिल्कुल फेक, फेक प्रोमिसेस हैं। एक जो नॉर्मल इंसान है इस धरती के ऊपर, मैंने वो चीज़ को बिल्कुल महसूस कर लिया। अगर आपकी कोई पहचान नहीं है, मेरी किस्मत शायद ठीक होगी कि मैं आईपीएस ऑफिसर को मिल पाई थ्रू सम लिंक, बात हो पाई। अगर मैं उनके पास ना पहुंच पाती तो शायद आज मेरे कैरेक्टर के ऊपर उंगलियां उठ गई होती कि पुलिस के पास भी गई थी, पुलिस ने भी रिपोर्ट नहीं करी क्योंकि ये लड़की ही ऐसी है, यहाँ तक बात होती। और मेरे को सर इस बात का जस्टिफिकेशन चाहिए जिसने ये शब्द बोले हैं कि इस लड़की की तो बॉडी लैंग्वेज देख के नहीं लगता इसके साथ कुछ ऐसा हुआ है। अगर एक लड़की के साथ बदतमीजी होती है तो उसकी क्या बॉडी लैंग्वेज होनी चाहिए? मुझे वो समाज से सुनना है कि आप मुझे समझाइए वो क्या होती है। डू यू एक्सपेक्ट कि एक लड़की के साथ बदतमीजी होती है तो वो कपड़े फाड़ के घूमे?